हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम फूड प्रोडक्शन से क्लास टेन के लिए यूनिट फाइव Salads का पार्ट टू डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। The salad can also be classified into, salad को निम्नलिखित भागों में भी वर्गीकृत किया जा सकता है। फर्स्ट है हमारा सिंपल Salads, सेकंड है कंपाउंड Salads। सिंपल Salads देख लेते हैं। Usually consist of one type of vegetable along with the dressing. आमतौर पर यह ड्रेसिंग के साथ एक प्रकार की सब्जी होती है। सेकंड है हमारा compound Salads। They are more elaborated salads with more than one ingredients. Compound salad जो होती है ये एक से अधिक सामग्री के साथ एक व्यापक सलाद होती है। पार्ट्स ऑफ Salads, सलाद के पार्ट्स देख लेते हैं। फर्स्ट है हमारा बेस, सेकंड है बॉडी, थर्ड है ड्रेसिंग और फोर है, फोर्थ होगा हमारा गार्निश। बेस देख लेते हैं। The base of a salad is generally made up of leafy greens. सलाद का आधार आमतौर पर पत्तेदार साग से बना होता है। The leafy greens help to cover the base of the platter which gives contrast in color too. पत्तेदार साग थाली के आधार को ढकने में मदद करते हैं। मतलब जो पत्तेदार साग होते हैं, जो थाली का आधार होता है उसको ढक देते हैं और जो है रंग में भी विपरीतता देते हैं। मतलब अलग-अलग रंग के साग होते हैं, जैसे आप यहाँ तस्वीर में देख रहे हैं तो ये क्या है, रंग को भी विपरीतता देते हैं। The base bound the salad and the salad looks more appealing when made with the base और अंडर लाइनर। बेस के साथ या लाइनर के नीचे बनाए जाने पर सलाद और सलाद को आधार से बांधा जाता है। The lettuce used are red leaf, radicchio, iceberg, arugula, frisée etc. लाल पत्ते रेडिकियो हैं, हिमशैल, अरुगुला, फ्रीसी इत्यादि का उपयोग भी किया जाता है। मतलब बेस के अंदर जो है इन सारे पत्तों का हम यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट है हमारा body. This is the main parts of the salad. यह सलाद का मुख्य भाग है। It gives the body to the salad. यह शरीर को, यह बॉडी को जो है सलाद देता है। It will give the name to the salad and the main taste is dependent on the body of the salad. जो भी यह सलाद को नाम देगा और मुख्य जो मेन स्वाद होता है सलाद के शरीर पर ही निर्भर है। For the body ingredients used are chicken, fruits, vegetable etc. Body के लिए जो शरीर है उस सामग्री के लिए चिकन, फल, सब्जियां आदि का उपयोग किया जाता है। मतलब जो भी आप जिस भी तरह की सलाद बना रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग चिकन, फल, सब्जियां आदि का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा ड्रेसिंग। ड्रेसिंग देख लेते हैं। It is a kind of sauce which has to be served on the salad और विद the salad. यह एक तरह की चटनी है जिसे सलाद या सलाद के साथ सर्व करना होता है। It is very necessary part of the salad which develops the taste in the salad. यह सलाद का बहुत आवश्यक हिस्सा है जो सलाद में स्वाद विकसित करता है। We can say that without the dressing the salad is not complete. हम कह सकते हैं कि बिना ड्रेसिंग के सलाद अधूरा है। It provides tartness, spiciness, moistness and flavour. जो यह तीखापन, नमी और स्वाद प्रदान करता है। Some famous dressing are vinaigrette, Thousand Island, mayonnaise etc. कुछ प्रसिद्ध ड्रेसिंग है विनेग्रेट, हजार द्वीप, मेयोनीज आदि। गार्निश देख लेते हैं। Garnish. It is the optional part of the salad which when added enhances the value of salad. यह सलाद का वैकल्पिक हिस्सा है, यह सलाद का ऑप्शनल पार्ट है जिसे मिलाने पर सलाद के मूल्य में वृद्धि हो जाती है, मतलब सलाद की वैल्यू बढ़ जाती है। The main purpose of adding the dressing is to add the eye appeal.
यह जो है ड्रेसिंग जोड़ने का मुख्य उद्देश्य आँखों की अपील को जोड़ना है, मतलब उसको अट्रैक्टिव बनाना है सलाद को। It can be simple और कंपोजिट टू। यह सरल और मिश्रित भी हो सकता है। If the garnish is elaborated then it will dominate the salad. अगर गार्निश को विस्तृत किया गया तो यह सलाद पर हावी हो जाता है। Few garnishes used are cherry, mint sprigs, coriander, green sprigs, lemon wedge etc. जो चेरी, पुदीने की टहनी, हरी धनियों की टहनी, लेमन वेज आदि कुछ सजावटों का उपयोग किया जाता है। I hope salads का part 2 आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। Thanks for watching. Thank you, thank you so much.